हेलो दोस्तों, बार एक बार फिर Balaji Online Classes में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको ध्यान है, अपन मैथ पढ़ रहे थे और मैथ में अपन ने कौन सा टॉपिक स्टार्ट किया था? समय और काम। कौन सा स्टार्ट किया था? समय और काम टॉपिक हम पढ़ रहे थे। इसका हर एग्जाम में एक सवाल आता ही आता है। कितने? एक सवाल आता ही आता है। एक मिनट हो, मैं पेन सेट कर देता हूँ। हाँ अब सही है। कितना आता है? एक सवाल इसका आता है, किसका? समय और काम का। तो अपन ने कल ये इस टाइप का क्वेश्चन से एक किया था। क्या किया था? ए एक काम। कल अपन ने कौन कौन से टाइप किए थे वो अपन पहले समझते हैं। कल एक तो अपन ने किया था, ए एक किसी काम को करता है एक्स दिन में और बी उसी काम को करता है वाई दिन में। तो इसका फॉर्मूला क्या था? X into Y upon X plus Y. ये तो इसका फॉर्मूला था और कैसे आया था वो मैंने आपको सिखाया था। इसके बाद में अपन ने किया था ए किसी काम को एक्स दिन में, बी किसी काम को वाई दिन में और सी किसी काम को जेड दिन में, ये अपन ने किया था। और इसका मैंने आपको बेसिक सिखाया था कि कैसे करते हैं। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? X into Y into Z upon X Y plus Y Z plus Z X, ये इसका फॉर्मूला होता है। आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना इस फॉर्मूले से हो जाएगा। और ये फॉर्मूला कैसे बना, तो मैंने ये फॉर्मूला आपको सिखाया था। कौन सा? ये फॉर्मूला कैसे बना ये मैंने आपको सिखाया था। तो इसी तरीके से आप इस फॉर्मूले को भी बना के देखना। कौन से वाले को? इस वाले फॉर्मूले को। अगर नहीं बने तो वापस कल पूछ लेना, आज की क्लास में नीचे कमेंट कर देना, चलती क्लास में मत करना, उसके बाद में चलती क्लास में भी कर देना और नीचे भी कर देना। जो क्वेश्चंस का जो वीडियो होता है उसके नीचे कमेंट कर देना, सर ये कैसे बनेगा, हमें हमारे से ये फॉर्मूला नहीं बना, ये हमें सिखाओ, ठीक है। और इसके बाद में हमने एक सीखा था ये वाला, ए एक काम को कितने आठ दिन में करता है, बी उसी काम को सोलह दिनों के, उनकी कार्य क्षमता का अनुपात। लेकिन हमने यही क्वेश्चन किया था, इसके और क्वेश्चंस नहीं किए थे, तो आज अपन इसके और क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। ये कर दिया था, ये भी कर दिया था, ये नहीं किए थे, ये अपन बाद में करेंगे। एक मिनट मैं क्वेश्चंस निकाल देता हूँ। हाँ पहले ये करते हैं अपन, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे क्वेश्चन सामने आते रहेंगे और अपन करते रहेंगे। देखो इसने क्या कहा है, ए बी एक काम को आठ दिन में और बी सी बारह दिन में और ए सी आठ दिन में पूरा कर सकते हैं। तो ए बी सी तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे? करिए मित्रों, क्वेश्चंस को सॉल्व करें।
आपको हर क्वेश्चन पे मैं एक से डेढ़ मिनट का टाइम दूंगा। कितना? एक से डेढ़ मिनट का। अपन ने कल जो जो क्वेश्चंस किए थे उनकी आज अपन प्रैक्टिस भी करेंगे और उसके अलावा अपन नया कंसेप्ट भी सीखेंगे। आज अपनी क्लास लगभग एक घंटे की होगी और थोड़ी बहुत आवाज़ में प्रॉब्लम है, उसको प्लीज़ हैंडल करें, आपका टाइम ख़राब नहीं हो, क्योंकि एग्ज़ाम के लिए केवल दो ही महीने बचे हैं, गणित कंप्लीट नहीं होगी, इसलिए मेरा जुकाम हो रखा है, आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है, फिर भी पढ़ा रहा हूँ। तो देखो क्या है, ए बी देख, ए बी कितने दिन में करते हैं, ए और बी मिलकर कितने दिन में करते हैं, ए प्लस बी आठ दिन में और बी प्लस सी करते हैं बारह दिन में, और कौन है, ए प्लस सी करते हैं आठ दिन में। अब इनका सबसे पहला काम क्या है, एलसीएम लेना, और एलसीएम कितना आ जाएगा मेरे हिसाब से ट्वेंटी फोर, सही है ट्वेंटी फोर आ गया। अब ए कितने, ए और बी कितने दिन में करते हैं, तीन दिन में। बी और सी कितने दिन में करते हैं, बी और सी बारह दिन में, तो कितनी एफिशिएंसी दो, और इनकी कितनी ए और सी की कितनी आ जाएगी तीन। यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं है। तो इससे मैं आगे का थोड़ा कंसेप्ट है वो मैं यहाँ सिखाता हूँ। जैसे अपने को दे रखा है A plus B, B plus C, C plus A और तीन प्लस दो प्लस तीन, तो कितना हो गया, तीन तीन छः दो आठ, यानी आठ दे रखा है। ठीक है, कितना दे रखा आठ। तो अब मैं इसमें से ले सकता हूँ, देखो ए ए दो बार, बी बी भी दो बार, सी सी भी, तो दो बार लिख लिया। A plus B plus C is equal to eight. अब क्या किया मैंने, A plus B plus C कर दिया, तो कितना हो गया एट डिवाइड बाई टू यानी फोर। तो A plus B plus C की एफिशिएंसी कितनी आ गई, A plus B plus C की आ गई फोर, और ए और बी की दे रखी है तीन, तो सी की कितनी आ गई एक, C is equal to one. अब देखो इसके बाद में अपने को दे रखी है बी और सी की दो, तो ए की कितनी आ गई, ए की आ गई दो। अब देखो ए ए बी सी तीनों की चार है, ठीक है, और सी और ए की आ गई एक और दो कितनी तीन, तो पीछे कौन बचा बी, और बी की भी कितनी आ गई एक, तो यानी एफिशिएंसी यानी कार्य क्षमता क्या आ गई, कार्य क्षमता, कार्य क्षमता, तो कार्य क्षमता कितनी आ गई, सी की एक, ए की दो और बी की भी एक। अब अपन अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं।
क्या बोला, ए बी सी तीनों मिलकर पूरे काम को कितने दिन में, तो आपको अलग अलग निकालनी नहीं थी, केवल चार निकाल दी। अब देखो A plus B plus C is equal to four और टोटल कार्य, कुल कार्य कितना है, कुल कार्य तो वो है, कुल कार्य कितना है ट्वेंटी फोर, यानी तो अब कुल कार्य twenty four divide by four is equal to six, यानी टोटल कार्य, कुल कार्य कितना है चौबीस और ए बी सी तीनों का एक दिन का कार्य कितना है चार, तो अब तो कुल कार्य में इनके एक दिन के कार्य का भाग दिया तो कितने आ गए छः दिन। तो ये हो गया अपना आंसर, क्या हो गया अपना उत्तर। ठीक है, अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। ये करिए, ए बी ए काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। हाँ, इसको करने से वो कल वाले पे अपन ने वो कल वाला क्यों था ना, उसी के ही क्वेश्चन था, तो उस पर अपन ने कल बहुत प्रैक्टिस की थी। आज ये नई टाइप आती है तो अपन इसको करते हैं। इसके लिए मैं नए पेज में चला जाता हूँ, आप पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करें फिर मैं नए पेज पे समझाऊंगा। आपके पास डेढ़ मिनट का समय है, एक से डेढ़ मिनट, उसमें आप इसको सॉल्व करें। मैं एक बार क्वेश्चंस पढ़ लेता हूँ, आप अगर पढ़ लिया तो आप सॉल्व करने में ध्यान दें। ए बी किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, बी सी उसी काम को पंद्रह दिन में तथा सी ए दोनों मिलकर उसी काम को बीस दिन में पूरा कर सकते हैं, तो तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेंगे। ये अपन ने पीछे किया उसी टाइप का है, कल वाली टाइप नहीं है। ये जो अपन ने की थी ना, ये अपन ने कल टाइप ये नहीं की थी, ये टाइप आज ही स्टार्ट की है। कौन सी वाली, ये वाली, ये टाइप अपन ने आज ही स्टार्ट की है, कल ये टाइप नहीं की थी, ये आज ही स्टार्ट की है, कल अपन ने ये नहीं की थी। सॉरी मैंने गलत कहा था, अभी कहा था कल ये कर दी थी। तो जैसे अपन ने अभी पिछला क्वेश्चन किया वैसे ही ये क्वेश्चन होगा। आपका टाइम पूरा होने वाला है, देखिए अब मैं समझाता हूँ। देखो ए बी बारह दिन में, बी सी पंद्रह दिन में और सी ए बीस दिन में। क्या है, ए प्लस बी कितने दिन में, बारह दिन में, बी प्लस सी पंद्रह दिन में और सी प्लस ए करते हैं बीस दिन में। एलसीएम कितना आ गया दोस्तों, सिक्सटी। अब देखिए बारह में भाग दिया तो पाँच, पंद्रह में दिया तो चार और बीस में दिया तो तीन, साठ में इनका भाग दिया है तो ये क्या आ गई, कार्य क्षमता या एफिशिएंसी, यानी एक दिन का काम। अपन ये मान लेते हैं ये है इनका एक दिन का काम। अब इन अपने को निकालना क्या है, A plus B plus C का, यानी इन दो, यहाँ पे भी ये अपन ने कैसे निकाला था, देखो अभी मैं समझा के आया हूँ, ये रहा, ये ऐसे लिखा था पूरा, उसके बाद में ऐसे लिख के डिवाइड बाय लास्ट ऑप्शन क्या था, लास्ट यानी अपने जो समझने वाली बात है ये है कि सीधा इसको दो से भाग देना है। क्या करना है, दो से भाग देना है। तो देखिए ये अपना क्वेश्चन है। अब अपन ने ये जोड़ दिया कि ये कितना हो रहा है, पाँच और चार नौ, नौ और तीन बारह, बारह में अगर दो का भाग देता हूँ तो उत्तर कितना आ गया, यानी A plus B plus C का कार्य कितना आ गया एक दिन का, ये आ गया इनका एक दिन का कार्य कितना, एक दिन का कार्य वो कितना है छः। तो अब अपने को निकालना क्या है, टोटल कुल कार्य कितना है। अब देखो इनका एक दिन का कार्य तो ये आ गया और इनका कुल कार्य कितना है, कुल कार्य, कुल कार्य क्या होता है, ये जो अपन मानते हैं एलसीएम लेते हैं ये कुल कार्य होता है। तो कुल कार्य है सिक्सटी और एक दिन का कितना है छः, तो दिन कितने आ गए दस दिन अपना हो गया उत्तर, कितना हो गया इसका हो गया अपना दस दिन उत्तर। कितने हो गए दस दिन, कितना हो गया दस दिन। आप बाद में देखो तो ये काम आएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये देखिए ये भी इसी टाइप के है, ये सेम क्वेश्चन नहीं है। करिए करिए, वही आपके पास डेढ़ मिनट का टाइम है, आप क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करें। देखो ए प्लस बी करते हैं बारह दिन में, बी प्लस सी करते हैं पंद्रह दिन में और सी प्लस ए करते हैं बीस दिन में। इन सब का एलसीएम कितना हो गया? एलसीएम आ गया साठ, क्योंकि ये पीछे वाला क्वेश्चन ही है इसलिए मैं ज़्यादा नहीं समझा रहा। पाँच, चार और तीन, यानी टोटल हो गए A plus B plus C का एक दिन का काम क्या हो गया? A plus B plus C का एक दिन का काम हो गया छः। और अपने को ये देखिए ए प्लस बी प्लस का ए और बी का एक दिन का काम कितना दे रखा है? A A plus B plus B का एक दिन का काम कितना दे रखा? पाँच। कितना दे रखा है? पाँच। तो A plus B plus C के तीनों का एक दिन का काम कितना है? छः। और ए प्लस बी का है पाँच, तो सी का कितना हो गया? एक, यानी टोटल छः, यानी तो सी इज इक्वल टू एक दिन का काम आ गया एक। अब देखिए टोटल काम कितना है, कुल वर्क कितना है? कुल वर्क है सिक्सटीन और सी का एक दिन का काम है एक, तो कितने दिन आ गए? साठ दिन, सेवन सिक्सटीन डेज या साठ दिन। ये हो गया अपना उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं और सॉल्व करते हैं। ये देखिए अच्छा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करें। देखो एक मैं आपको बात बताना चाहता हूँ, आज ये जो वीडियो आप देख रहे हो इससे पहले जो मैंने कल पढ़ाया था ना वो वीडियो आप ज़रूर देखना। अगर कोई डायरेक्ट आ गया है, कल वाला वीडियो किसी ने नहीं देखा तो वो ज़रूर देखना, क्योंकि ये वीडियो है उससे इंटरलिंक है। जैसे कोई भी नया विद्यार्थी आता है तो पहले एक पार्ट वन क्लास है उससे जाए, फिर दूसरी से, फिर तीसरी से, ऐसे क्लास से पढ़ें। डायरेक्ट आप तीसरी क्लास पढ़ोगे फिर समझ में नहीं आएगा, फिर आप किसी दूसरे टीचर के पास जाओगे उसके भी तीसरी क्लास, तो वैसे समझ में नहीं आता। चाहे मेरे से पढ़ो या किसी से भी पढ़ो, पहले पहला नंबर, फिर दूसरा नंबर, फिर तीसरा नंबर, फिर चौथा नंबर, ऐसे वीडियो सीक्वेंस से देखोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा। और आप किसी से भी पढ़ो, एक ही टीचर को फॉलो करो तो ये एग्ज़ाम पास होगा। अलग अलग टीचर से कभी एग्ज़ाम नहीं निकलता। तो देखिए अब अब इस क्वेश्चंस को आप सॉल्व करें, ज़्यादा बातें नहीं कर कर अपन केवल क्लास में क्वेश्चंस पे ही ध्यान देते हैं।
देखिए लिखा क्या, ए की कार्य क्षमता बी से तीन गुना है तथा ए को काम करने में बीस दिन लगते हैं या लेता है। ए किसी काम को करने में बीस दिन लेता है, बी इसी काम को करने में कितने दिन का समय लेगा या कितने दिन में समाप्त करेगा, ये ये कहना चाह रहा। तो देखो ए और बी की क्या दे रखा है, कार्य क्षमता का अनुपात क्या दे रखा है, ए की कार्य क्षमता बी से तीन गुना, यानी इसकी एक है तो इसकी तीन, यानी अगर बी एक दिन में एक काम करता है तो ए कितने करेगा, तीन काम। इसमें किसी को समझ समस्या नहीं है समझने में तो आप एक बार वापस देखें इसके। मैंने क्या किया है कि बी की कार्य क्षमता एक है तो ए की कितनी है तीन। अब देखो बी कितने, ए कितने दिन काम करता है, ए करता है बीस दिन, कितने दिन, बीस दिन, और एक दिन में तीन काम करता है तो कितने करेगा, तो ये आ गया कुल कार्य, कुल कार्य किसका भाई, कोई काम है उसका टोटल कार्य ये आ गया, क्योंकि बीस दिन काम करता है और एक दिन में तीन करता है तो साठ कुल कार्य। अब देखो बी इस काम को कितने दिन में करेगा, तो साठ तो टोटल काम है और एक दिन में कितना करता है, एक, तो उत्तर कितना हो गया दोस्तों, तो उत्तर हो गया सिक्सटीन दिन। इसमें अगर कोई भी समस्या हो तो आप पूछे, नहीं तो इस अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। इसके ऑप्शन गलत है तो आप ऑप्शन पे नहीं जाए, केवल क्वेश्चंस को सॉल्व करें। अगर आपको देखना है तो ऑप्शन ये सात सही है, ये है बी ऑप्शन है वो है सात बटा चार और चार सही है, और डी ऑप्शन है वो है सात बटा दो। अब आप सॉल्व करें। और ये कल अपन ने किया था, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको तो हंड्रेड परसेंट आपको आना चाहिए ये वाला क्वेश्चन तो।
देखो क्या बोला है, ए किसी काम को सात दिन में, बी उसी काम को सात दिन में, तो इन दोनों की एफिस टोटल काम कितना मैं सात मान लूँ, तो एफिशिएंसी एक और एक, क्योंकि सात दिन में यही करता है, ये बराबर दिन में करते हैं तो बराबर। अब एक और एक कितनी, दो, टोटल एक दिन में कितना काम करता है दोनों ए प्लस बी, तो वो करते हैं दो काम। और टोटल काम है कितना, तो टोटल काम है सात, तो सात में दो का भाग दिया तो सात बटा दो, यही है। देख लो ऑप्शन है ये सही है, ऑप्शन क्या सही हो गया, सात बटा दो। जब भी आपको किसी ए बी दो दे रखे या तीन दे रखे या चार दे रखे, चारों का बराबर दिन दे रखे, क्या बराबर दिन दे रखे, तो क्या करना है, टोटल जो काम होता है ना, जितने दिन होते हैं ना उसमें जितने दे रखे, जैसे दो दे रखे थे और सात था तो दो से डिवाइड, अगर इसी जगह तीन दे रखे तो ए बी सी टी तीन, तो सात बटा तीन डिवाइड कर देते, सीधा उन संख्या का भाग देते थे तो उसका आंसर हो जाता है। अब देखिए इसको करिए, ये फटाफट करिए, कल वाले अपने किए हुए, इसमें मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, सीधा स्पीड से बताऊँगा। ये आपको तीस सेकंड का समय देता हूँ, तीस सेकंड में इसका आंसर आना चाहिए। देखिए एक्स और एक्स कितने दिन में करता है, तीस दिन में, और वाई कितने दिन में करता है, बीस दिन में। अब इन दोनों का एलसीएम लेने जाएगा जाएंगे तो कितना आएगा, साठ। अब इनकी एफिशिएंसी, तो इसकी दो आ गई और इसकी तीन आ गई, एक दिन का काम कितना आ गया दोनों का मिला के, तो एक दिन का काम आ गया पाँच, तो कितने दिन आ गए, बारह दिन। ऑप्शन है, ऑप्शन है, तो ये आपका सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी वैसा का वैसा है क्योंकि अपने किए हुए हैं, इसलिए फटाफट तीस सेकंड में इसका भी उत्तर दो। कल मैंने लिख लिख के समझा दिए थे और अपने पीडीएफ में बहुत सारे क्वेश्चन डाल रखे हैं। आपकी प्रैक्टिस बहुत बढ़िया वाली प्रैक्टिस करवा के रहूँगा मैं।
देखो आपके तीस सेकंड खत्म होते हैं। पी करता है पंद्रह दिन में और क्यू करता है तीस दिन में। कितने दिन में? तीस दिन में। एलसीएम कितना आ गया? तीस। तो यहाँ से दो, पंद्रह का भाग दिया और एक, यानी टोटल काम है तीस और एक दिन का दो प्लस एक तीन, यानी कितने दिन हो गए? दस दिन। मजा आ रहा है? अगला क्वेश्चन ये देखिए, आप भी इस स्पीड से करोगे, लेकिन उसके लिए है प्रैक्टिस। मेरे साथ साथ ही आप प्रैक्टिस करो, मैं आपको मैथ पूरी पढ़ा दूंगा, घर पे जाके पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। देखो ए किसी काम को करता है बीस दिन में, बी उसी काम को करता है तीस दिन में। कितना आ गया? सिक्सटी थ्री टू फाइव। अब देखो डिवाइड क्या करना है, सिक्सटी डिवाइड बाय फाइव यानी ट्वेल्व डेज। अगला क्वेश्चन, राम एक काम को तीस दिन में तथा विजय साठ दिन में पूरा कर सकते हुए एक साथ कार्य करते हुए इसे कितने दिन में समाप्त करेंगे? फटाफट उत्तर दो, तीस सेकंड का समय है आपके पास केवल। देखो इधर राम कितने दिन में करता है? तीस दिन में। विजय कितने दिन में करता है? साठ दिन में। तो इन दोनों का एलसीएम कितना आ गया? एलसीएम आ गया साठ। अब देखो तीस का साठ में भाग दिया तो कितनी आई एफिशिएंसी? दो आई। साठ का साठ में भाग दिया तो एक आई, यानी दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं? तीन काम। और कुल काम कितना है दोस्तों? कुल काम है साठ और एक दिन में करते हैं तीन काम, तो कितने दिन में पूरा करेंगे? तो बीस दिन में कंप्लीट हो जाएगा। कितने दिन में? बीस दिन में। ये करिए। अमन एक काम आठ दिन में तथा विजय दस दिन में पूरा कर सकते हैं। वे एक साथ कार्य करते हुए दुगने कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे? थोड़ा सा ध्यान देना, दुगने कार्य को अभी सॉल्व हो जाएगा। करिए। ये इसी क्वेश्चंस के लिए मैंने वो तीन चार क्वेश्चंस आपको फटाफट करवाए। अपने अभी तक इस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, A plus B, B plus C, C plus D वाले क्वेश्चंस की। लेकिन मैं अभी एक बार ये करवा देता हूँ, फिर आपको उस पर वापस लेके जाता हूँ। पहले पढ़ाया, अब आपको भुलाया, अब वापस पढ़ाता हूँ। यही अपना कंसेप्ट है। क्या है? पहले पढ़ाओ, फिर भुलाओ, फिर वापस सिखाओ।
बुलाने का मतलब दूसरे क्वेश्चन बीच में लेके आ जाओ। अमन यानी ए लिख लेता हूँ, विजय यानी वी लिख लेता हूँ। अमन कितने दिन में करता है? आठ दिन में। विजय करता है दस दिन में। तो एफिशिएंसी कितनी, टोटल कार्य कितना मान लेते हैं अपन? चालीस मान लिया, मान लिया। अब क्या करते हैं देखो, आठ का भाग दिया तो पाँच आया, दस का भाग दिया तो चार आए। एक दिन में दोनों मिलके कितना काम करते हैं तो नौ ना काम। अब देखो अगर बोलता कि दोनों साथ में कितना करेंगे तो क्या था चालीस बटे नौ, लेकिन क्या बोला है दुगने कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। दुगने यानी पहले चालीस है, अब दुगना तो चालीस इंटू दो कितना हो गया अस्सी। अब अस्सी काम को एक दिन में नौ काम करते हैं तो अस्सी divide by nine, eighty divide by nine कितना आ गया तो नौ, नौ इंटू नौ कितना होता है एटी वन होता है, यानी इक्यासी होता है। तो आठ बार तो आठ तो पूरा आ गया और आठ बटा नौ दिन आ गया। समझ में नहीं आया? हाँ पता है, आगे करते हैं। ए करता है आठ दिन में और विजय, अमन और विजय, विजय करता है दस दिन में। तो टोटल अपन एलसीएम लेते हैं या टोटल काम कितना मान लेते हैं चालीस। इसमें तो आपको कोई समस्या नहीं है। अब एफिशिएंसी निकालते हैं तो इनका एक दिन का काम अमन का तो पाँच काम आ गया और विजय का कितना आ गया चार, यानी अमन का एक दिन का अमन प्लस विजय का कितना एक दिन का काम कितना आ गया नौ, और कुल कार्य है कितना, कुल कार्य है चालीस। अब इसने क्या बोला, कुल कार्य का डबल किसका कितना दो गुना, तो दो गुना यानी चालीस गुना दो तो कितना हो गया अस्सी। यानी अब अपने को काम करवाना कितना है अस्सी, अस्सी काम करवाना है और एक दिन में कितना कर रहा है नौ, तो कितने आगे नौ का डिवाइड करना है तो आठ सही आठ बटा नौ दिन उत्तर आ जाएगा। अब मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया। अब अपन बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो इस क्वेश्चन में अपने को क्या करना है, वो तिगुने कार्य को, वे दोनों इस कार्य के तीन गुने कार्य को कितना तीन गुना कार्य करवाना है, कितना तीन गुना कार्य करवाना है। फटाफट करो, ऑप्शन नहीं मिलेंगे। इसका अठारह ले लो, चौपन ले लो, छत्तीस ले लो और पिछहत्तर ले लो। ऑप्शन अगर मिलाने हैं तो ये अपने ऑप्शन है। अब देखते हैं अपन करते हैं इस क्वेश्चन को, आप सॉल्व करें स्पीड से। दस सेकंड में आंसर आने चाहिए सबके।
देखिए हो गया सबका, या अभी दस सेकंड और, चलो लास्ट दस सेकंड और दिए आपको, आपके दस सेकंड होते हैं पूरे, अपन अभी सॉल्व करते हैं। क्या बोला था देखो एक बार क्वेश्चन वापस पढ़ लेते हैं। ए एक काम को पचास दिन में तथा बी तीस दिन में पूरा करते हैं, वह तो दोनों इस कार्य को कितने दिन में, तीस और पचास, पचास और तीस, यानी ए कितने दिन में करता है, ए करता है पचास दिन में और बी करता है तीस दिन में। तो एफिशिएंसी कितनी आ गई, वन फिफ्टी। तो यहाँ से तीन और पाँच, यहाँ तक किसी को कोई डाउट हो तो बोलो, किसी को डाउट नहीं, यानी ए की एफिशिएंसी है तीन और बी की पाँच, तो ए प्लस बी एक दिन में कितना करेंगे आठ, और टोटल काम कितना है वन फिफ्टी, लेकिन करना कितना गुना है तिगुना, तो इंटू तीन कर दिया तो कितना आ गया चार सौ पचास, यानी चार सौ पचास काम है ये करना है आठ दिन की एफिशिएंसी से। तो आठ का भाग दिया तो आठ पंजा चालीस, पीछे बचा पचास, यानी आठ संग अड़तालीस, एक बटा चार दिन, छप्पन सही एक बटा चार दिन में कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, कोई डाउट, कोई डाउट नहीं है। देखो ए पचास दिन में, बी तीस दिन में, पचास और तीस की क्या होती है डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में तीन और पाँच, सही है, पाँच और तीन आठ, इसमें भी कोई नहीं है, आठ काम करते हैं और डेढ़ सौ गुणा तीन गुना किया तो डेढ़ सौ गुणा तीन किया तो कितना हो गया चार सौ पचास। अब चार सौ पचास में आठ का भाग दिया तो कितना आ गया छप्पन सही एक बटा चार। मैंने पहले ही बोला था आपके ऑप्शन नहीं मिलेंगे, ये भी ऑप्शन नहीं मिलेंगे, ये भी ऑप्शन नहीं मिलेंगे। इसका सही उत्तर होगा छप्पन सही एक बटा चार दिन। ये करिए, क्योंकि क्वेश्चंस वही होते हैं एग्जाम में। क्या होता है ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ी बहुत क्या करता है वो एग्जामिनर का एक ही काम होता है, भाषा होती है ना क्वेश्चंस की, उसको घुमा देता है। तो मैं आपको इतने अच्छे लेवल के करवा रहा हूँ, एसएससी टेन प्लस टू के एसएससी सीजीएल, लगभग एसएससी सीजीएल तक के, सीजीएल प्री तक के, मेंस तक के नहीं, प्री तक के क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूँ। मेंस में थोड़ा अच्छा लेवल आता है, वो अपने राजस्थान में इतना नहीं आता, लेकिन प्री लेवल के कभी-कभी पूछ लेते हैं।
तो देखिए अब क्या बोला, ए एक काम को 18 दिन में और बी 36 दिन में पूरा कर सकता है, तो वो दो बटा तीन भाग काम को कितने दिन में पूरा करेंगे दोनों मिलके। तो पहला क्या काम है अपना, ए करता है 18 दिन में, बी करता है 36 दिन में, तो टोटल काम कितना हो गया 36 मान लेते हैं, तो दो आ गई एफिशिएंसी और एक यहाँ तक किसी को कोई समझ में नहीं आया हो तो आप इस क्वेश्चन के बारे में पूछे, क्या यहाँ तक अगर समझ में नहीं आया हो तो आप पूछो, समझ में आ गया। अब देखो टोटल काम कितना है 36, इसका निकालना कितना है दो बटा तीन, तो बारह तिया छत्तीस यानी चौबीस काम करना है, कितना ट्वेंटी फोर काम करना है। और एक दिन में कितना काम करते हैं, एक दिन में तीन काम करते हैं, कितना तीन काम, तो कितने दिन में कर देंगे आठ दिन में, यानी टोटल काम करना कितना था छत्तीस का दो बटा तीन यानी चौबीस, और एक दिन में तीन काम करते हैं तो कितना हो गया आठ दिन। ये रहा अपना सही उत्तर, क्या रहा सही उत्तर, कितना है आठ दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा, आशीष एक काम को 25 दिन में तथा रोहित 75 दिन में पूरा करता है, यानी आशीष एक काम को कितने दिन में करता है 25 डेज में, तथा रोहित 75 दिन में पूरा करता है, तो दो बटा पाँच कार्य को दोनों को करने में कितना समय लगेगा, जल्दी से सॉल्व करें। क्वेश्चंस अच्छे से पढ़े, जिसको क्वेश्चन जिस दिन आपने पढ़ना सीख लिया उस दिन सोच लेना आधा सवाल हो गया। देखो आशीष एक काम को आशीष का ए मान लेता हूँ, रोहित का आर मान लेता हूँ। आशीष करता है पच्चीस दिन में, रोहित करता है पिछहत्तर दिन में, तो एलसीएम कितना आ गया पिछहत्तर, पिछहत्तर में पच्चीस का भाग दिया तो तीन, और पिछहत्तर में पिछहत्तर का तो एक, ये आ गई इनकी एफिशिएंसी, यानी इनका एक दिन का काम आ गया। ठीक है, अब देखिए ये आ गया। अब देखो क्या बोला, दो बटा पाँच यानी seventy five divide by five गुणा दो, ये दिख नहीं रहा है, ये कलर दिख नहीं रहा है, येलो दिख रहा है, येलो भी नहीं दिख रहा, ये ये दिख रहा है। देखो अब देखो टोटल कार्य कितना है, टोटल कार्य कितना है सेवेंटी फाइव और करना कितना है इसका दो बटा पाँच, तो पाँच से काटा पंद्रह, पंद्रह बार और पंद्रह इंटू दो यानी तीस काम करना है। और एक दिन में कितना कहते हैं चार, यानी कितना सेवन सही वन बाई टू, सेवन सही वन बाई टू। ऑप्शन नहीं है, कोई नहीं, ऑप्शन नहीं है, ये रहा ऑप्शन पंद्रह बटा दो, ठीक है। इसको सॉल्व नहीं किया, इसने क्या किया सात इंटू दो चौदह प्लस एक पंद्रह बटा दो सीधा उत्तर दे दिया है। ये देखिए वैसा ही क्वेश्चन है, एक टाइप के अनेकों क्वेश्चन है ताकि आपका कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाए। हमारा एक ही मकसद है आपका कंसेप्ट पूरे क्लियर करना। देखो ए एक काम को कितने दिन में करता है साठ में और बी करता है नब्बे दिन में, तो दोनों इस कार्य को कितने दिन में पूरा, चार गुने कार्य को, यानी ए करता है साठ दिन में, बी करता है नब्बे दिन में। एलसीएम कितना आ गया, एलसीएम आ गया आपका एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में साठ का भाग दिया तो तीन और दो, यानी एक दिन का काम कितना आ गया इनका, एक दिन का काम आ गया पाँच, और अब चार गुना करना है तो एक सौ अस्सी गुणा चार डिवाइड बाय फाइव, क्योंकि एक दिन का काम इतना ही है इनका पाँच, तो पाँच से काटो तीन बार, कितनी बार तीन बार और छः बार, छत्तीस बार, इसे काटोगे तो कितना आ जाएगा छत्तीस, यानी एक दिन में छत्तीस और इंटू चार किया बहत्तर, बहत्तर दुआ एक सौ चौवालीस दिन में ये काम कंप्लीट हो जाएगा। कितने दिन में, एक सौ चौवालीस दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। ये कैलकुलेशन है, सीधा मैंने क्या किया एक सौ अस्सी में पाँच का भाग दीजिए छत्तीस, छत्तीस इंटू चार, छत्तीस इंटू दो बहत्तर, बहत्तर इंटू दो एक सौ चौवालीस, या छत्तीस गुणा चार करोगे तो भी एक सौ चौवालीस। कैलकुलेशन तोड़ के करना, इसके लिए आपको कैलकुलेशन के लिए आप प्लीज़ तीस तक टेबल, तीस तक स्क्वायर, बीस तक क्यूब याद करना। इससे आपके कैलकुलेशन में बहुत स्पीड मिलेगी, जिसका, जिससे आपका क्या होगा, टाइम सेव होगा। क्या होगा, टाइम सेव। कोई ऐसा मत बोल देना हम तो टेबल वहाँ लिख लेंगे, बहुत टाइम जाता है। वो टाइम हमें बसाना है, ओ एम आर मार्कशीट भरने में काम आएगा। अगर ऑनलाइन है तो अपने बीजे दूसरे क्वेश्चंस होते हैं ना, उनको सॉल्व करने में कोई क्वेश्चंस की कैलकुलेशन फंस गई है तो उस क्वेश्चंस में अपने पास टाइम रहेगा। लेकिन अगर अपन ऐसा नहीं करते तो फिर टाइम नहीं बचता।
इस क्वेश्चन को। ये अपन ने कल किया था, करो। ए बी सी एक कार्य को क्रमशः बारह दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन में पूरा कर सकते हैं, तो इस कार्य को वो तीनों मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे? ये अपन ने कल किया था इस टाइप का, तो अभी इसकी एक बार वापस प्रैक्टिस हो जाएगी। ये शायद तक अपन ने ये का ये क्वेश्चन भी कल किया था, लेकिन आज दोबारा कर देते हैं, अपने कोई कुछ जाने वाला नहीं है, अपने को क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं, प्रैक्टिस हो जाएगी। देखो इसका एलसीएम कितना साठ आ गया। अब देखो बारह का भाग दिया, देखो ए कितने दिन में करता बारह दिन में, बी करता पंद्रह दिन में, सी करता बीस दिन में, यानी इन तीनों दिनों का एलसीएम लेंगे या टोटल काम मानेंगे तो कितना मानेंगे साठ। अब देखो साठ में बारह का भाग दिया तो कितना पाँच आ गया, यानी एक दिन का ए का काम पाँच आ गया, बी का चार आ गया और सी का तीन आ गया। टोटल काम कितना आ गया तीनों का एक दिन का, तो तीनों का एक दिन का आ गया बारह काम, और टोटल है कितना साठ काम। अब साठ में अगर बारह का भाग दिया तो कितने दिन आ गए फाइव या पाँच दिन, कितने आ गए पाँच दिन। तो आंसर क्या ये हो गया अपना टिक। ये देखो चार वाला क्वेश्चन आ गया, पी क्यू आर एस काम को क्रमशः बीस दिन, तीस दिन, बारह दिन, पंद्रह दिन तथा अड़तालीस घंटे में पूरा करते हैं, तो इस कार्य को एक साथ मिलकर कितने घंटे में पूरा करेंगे? ये आपके लिए छोड़ दिया जाए, चलो बता देता हूँ, चार का है इसलिए नेक्स्ट पेज पे करते हैं। पी क्यू आर एच कितने दिन है बीस, तीस, पंद्रह, पैंतालीस। कितने दिन है बीस, तीस, पंद्रह, पैंतालीस। ठीक है, अब लेते हैं अपन क्या एलसीएम, क्या लेते हैं एलसीएम। एलसीएम आएगा वन एटी, कितना आएगा वन एटी। बीस का भाग दिया तो नौ, तीस का भाग दिया तो छः, पंद्रह का दिया तो बारह और पैंतालीस का दिया तो कितना आया दोस्तों चार। बारह और चार सोलह, सोलह और छः बीस, बीस और नौ उनतीस, यानी ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन का भाग दिया यानी तीस, कितनी बार छः बार होता तो पूरा, तो पाँच तो हो गया पूरा, पाँच यानी कितनी बार हो गया ट्वेंटी नाइन गुणा पाँच करो कितने आते हैं, सॉरी छः बार तो हो जाएगा पूरा, क्योंकि अगर तीस होता ना तो भी छः बार चला जाता, लेकिन ये तो ये कम है, उनतीस है तो छः बार तो हो गया कंप्लीट, और तीस होता तो कितना आता पूरा एक सौ पच्चीस, तो कितने बच गए शेष छः अपॉन उनतीस, यानी छः सही छः बटा उनतीस। कौन सा ऑप्शन है देखो, कुछ भी नहीं है, सीधा दे रखा है, तो यही अपना आंसर। अगर इसकी जगह ये होता छः सही छः बटा उनतीस तो ये भी अपना उत्तर सही होता।
ये देखो, ये आपको खुद को करना है और इसका क्वेश्चन हर किसी को कमेंट में करना ताकि मुझे पता चले कि आप सही में पढ़ते हो या नहीं पढ़ते, टाइम पास करते हो या पढ़ाई करते हो। देखो अपने आगे क्वेश्चंस और है जो अपन छोड़ के आए थे पीछे। ये देखिए, ये करिए आप, इस टाइप का अपन ने एक क्वेश्चन किया है ना आज। देखो पहले एक बार अपन देख लेते हैं अपन ने इस टाइप का किया है नहीं किया। तीनों मिलकर ये सी अकेला कितने दिन में, तो इसी टाइप का क्वेश्चन अपन करके आए हैं, तो ये आपको हंड्रेड परसेंट आना चाहिए। देखिए करिए, ए एक काम को अड़तालीस दिन में जबकि बी उसी काम को साठ दिन में कर सकता है। सी की सहायता से वो पूरे काम को चौबीस दिन में। अच्छा ये अपन ये टाइप नहीं की है, अच्छी टाइप है, ये समझने लायक टाइप है। इस क्वेश्चन को अच्छे से करना। देखो क्वेश्चंस क्या है, अपन इसको नए पेज पे आराम से करते हैं। ए कितने दिन में करता है? ए करता है अड़तालीस दिन में, बी करता है साठ दिन में, लेकिन A plus B plus C मिलकर कितने दिन में कर देते हैं? देखिए ये रहा, सी की सहायता से वे पूरे काम को चौबीस दिन में, कितने दिन में? ट्वेंटी फोर डेज में। तो ये है अपना आज का क्वेश्चंस। इसमें तो आप यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया कैसे लिखा। ए अड़तालीस दिन में करता है, बी साठ दिन में, ये तो दे रखा, और सी की सहायता से यानी A plus B plus C तीनों मिलके कितने दिन में करते हैं, तो वो करते हैं साठ दिन में। यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे हिसाब से तो। अब देखो इसका एलसीएम लेने जाते हैं तो मेरे को दो सौ चालीस दिख रहा है, यहाँ से पाँच, चार और दस, ठीक है। अब देखो ए कर रहा है एक दिन में पांच काम, बी कर रहा है चार काम, टोटल कितना हो गया? ए प्लस बी कितना कर रहे हैं? नौ काम, लेकिन और A plus B plus C तीनों कितना कर रहे हैं? दस काम, तो सी कितना करेगा? तो दोस्तों सी का एक दिन का काम आ जाएगा एक। अब पूछा क्या है, सी कितना, क्वेश्चंस में क्या पूछा है, तो सी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा, तो सी अकेला करेगा दो सौ चालीस डिवाइड बाय वन यानी टू फोर्टी डेज। एक बार इस क्वेश्चन को देखो कहाँ पर अपन ने क्या किया है, समझ में आ जाएगा।
देख लिया, अब इसको करो, सेम टाइप का क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करो। देखो मैं बताऊं, अभी तक आप एक बार आप ट्राई करो, तीस सेकंड आपके पास और है। देखो ए बारह दिन में करता है, बी पंद्रह दिन में करता है और A plus B plus C कितने दिन में करते हैं, छः दिन में। तो एलसीएम आपको कितना दिख रहा है, सिक्सटी दिख रहा है, यहाँ फाइव आ गया, यहाँ फोर आ गया और सी छः दिन में करता है तो यहाँ दस आ गया। तो ये देखो ए का कितनी एफिशिएंसी पाँच, बी की चार, तो ए प्लस बी की कितनी हो गई, ए प्लस बी की हो गई नौ और C A plus B plus C की कितनी हो गई दस, तो सी की कितनी आ गई एक। अब सी के दिन निकाल लें तो साठ बटा एक is equal to sixty days. यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस क्वेश्चन को करो, जल्दी से करो। क्वेश्चंस क्या है, एक बार मैं क्वेश्चंस पढ़ लेता हूँ आपको समझाने के लिए कि आपको अगर साफ नहीं दिख रहा है तो आप एक बार सुन ले। ए एक काम को कितने दिन में करता है, सोईस दिन में, बी उसी काम को तीस दिन में और सी की सहायता से पूरे काम को बारह दिन में पूर्ण कर देते हैं, तो सी अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा। ठीक है, ए कितने दिन में करता है, सोईस दिन में, बी उसी काम को तीस दिन में, सी की सहायता से बारह दिन में करते हैं, तो सी अकेला। अब से आपका टाइम स्टार्ट है, एक मिनट में ये क्वेश्चन आपका उत्तर आना चाहिए।
देखो अब अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ए कितने दिन में करता है? सौ दिन में। बी कितने दिन में करता है? तीस दिन में। और A plus B plus C मिलके कितने दिन में कर देते हैं? तो वो करते हैं बारह दिन में। कितने दिन में? बारह दिन में। तो इनका एलसीएम कितना आ गया? एक सौ बीस। यहाँ पाँच और बारह में एक सौ बीस में तीस का भाग दिया तो चार और बारह का भाग दिया तो दस, यानी A plus B plus C की एफिशिएंसी कितनी आ गई? दस, और ए की आ गई पाँच, बी की आ गई चार। तो अब सी की कितनी हो गई? तो ए प्लस बी की हो गई नौ और A plus B plus C की है दस, तो सी की अकेले की कितनी आ गई? तो वो आ गई एक। कितनी आ गई? एक। अब देखो टोटल काम कितना है? एक सौ बीस है और सी एक दिन में एक काम करता है तो कितने दिन में करेगा? एक सौ बीस दिन में। ये अपन कल कर चुके हैं ये वाला क्वेश्चंस। तो दोस्तों ये थी आज की अपनी क्लास, आपको कैसी लगी है वो ज़रूर बताना। क्लास को लाइक करें या डिसलाइक करें, जो आपको बढ़िया लगे वो करें। अगर आपको लगे हमारे को चैनल का कंटेंट अच्छा मिल रहा है इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन अवश्य प्रेस करें। कौन सी घंटा बजा देवे, घंटा बजा दे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और ये जो अपनी क्लास है रोज़ आठ बजे होगी, आठ बजे रोज़ कौन सी होगी? मैथ की होगी। और नौ बजे क्या होगी? जीके की प्रश्नोत्तरी होती है, जो वो भी लाइव रहती है। और ये ठीक है, ये दो क्लासें रोज़ आएगी कंटिन्यू। और मॉर्निंग है आपके सुबह कंप्यूटर की होती है और जीके की थ्योरी की क्लास होती है। तो आज की क्लास अपनी यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद, और कल अपन फिर मिलते हैं नए क्वेश्चंस के साथ। धन्यवाद।